हेलो, जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे। और आज हम बात करेंगे एक टॉपिक agriculture entomology के बारे में, थोड़ा सा डिस्कशन करेंगे, देखेंगे agriculture entomology जो है एक्चुअल में होता क्या है। तो दोस्तों देखिए, agriculture entomology एक सब्जेक्ट होता है बीएससी agriculture में, जो फर्स्ट ईयर से लेके फोर्थ ईयर तक यानी फाइनल ईयर तक हर सेमेस्टर में इसके कोर्स होते हैं अलग-अलग। और बेसिकली देखिए, जो agriculture सेक्टर के बच्चे होते हैं उन्हें ये थोड़ा सा टफ लगता है, क्योंकि देखिए मान लीजिए बारहवीं में आप अगर साइंस बेस के हैं तो आपने कहीं ना कहीं कोचिंग की है पीएमटी की, तो थोड़ा सा डीप में जाके आपने पढ़ाई की होगी, तो आपको ये जैसे फेरीटिमा पेरीप्रिंटा आपने पढ़ा होगा तो उसमें क्या है थोड़ा सा आसान लगता है entomology, क्योंकि इसमें टर्म्स एकदम ऐसे साइंटिफिक होते हैं। और दूसरी तरफ बात करें जो agriculture का बच्चा है, मान लीजिए जिसने ट्वेल्थ पास की और उसका agriculture कॉलेज में कहीं ना कहीं एडमिशन हो गया, तो इलेवन ट्वेल्थ में बच्चा उतना ज़्यादा डीप नहीं जाता है, उतना ज़्यादा रिसर्च नहीं करता सब्जेक्ट के ऊपर, उसको पढ़ के सिर्फ पास होना होता है, उसको परसेंटेज से मतलब होता है। तो जैसे ही बच्चा कॉलेज में पहुंचता है तो वो कहीं ना कहीं कंफ्यूज होता है। तो agriculture entomology की अगर हम बात करें तो इसमें जो है इंसेक्ट वगैरह का अध्ययन किया जाता है, मतलब स्टडी की जाती है इंसेक्ट से रिलेटेड कि कौन सा इंसेक्ट है। आपको पता है कि क्रॉप agriculture में हम क्रॉप से रिलेटेड अध्ययन करते हैं, क्रॉप से रिलेटेड स्टडी करते हैं। तो जैसे कौन सी क्रॉप लगी है, उस क्रॉप में कौन कौन से उसके मेजर इंसेक्ट हैं, मेजर पेस्ट हैं जो उस क्रॉप को डिस्टर्ब कर सकते हैं, उन इंसेक्ट को हम कैसे कंट्रोल कर सकते हैं, कौन सी उनके लिए हम दवाई यूज़ करेंगे, कौन सा केमिकल यूज़ करेंगे, कौन से प्रिवेंटिव मेजर यूज़ करेंगे, या फिर कौन सा मैकेनिकल या फिर कल्चरल प्रैक्टिस जो है यूज़ करेंगे। तो इन सब का जो टोटली स्टडी होता है वो agriculture entomology के अंदर होता है। और जैसे किसी भी इंसेक्ट का हमको मैनेजमेंट करना है, मान लीजिए एक ग्रास ऑफर है, ग्रास ऑफर का हमको मैनेजमेंट करना है, तो मैनेजमेंट करने के लिए सबसे पहले ध्यान देने वाली बात यह होती है कि किसी चीज़ का मैनेजमेंट, मान लीजिए आपको मलेरिया हो गया है तो हमें आपके मलेरिया का इलाज करना है, मान लीजिए ह्यूमन डिजीज़ की बात करें हम, तो उस मलेरिया के बारे में पहले सब कुछ पता होना चाहिए ना, उसका नेचर कैसा है, उसका जो वायरस है, उसका जो भी बैक्टीरिया है, जो भी उसका जो वेक्टर है, कारक है, उसका नेचर कैसा है, उसी हिसाब से तो हम उसका इलाज करेंगे। मान लीजिए ग्रास हॉपर का हमको इलाज करना है, वो क्रॉप को कहीं ना कहीं नुकसान पहुंचा रहा है, या फिर और कोई बीटल है जो क्रॉप को नुकसान पहुंचा रही है, उसका हमें मैनेजमेंट करना है। तो इसमें देखेंगे अपन उसका नेचर कैसा होता है, उसका जो ग्रोइंग नेचर है वो कैसा होता है, भाई नीम फेडल्ट का कौन से कौन से स्टेज से होके वो बढ़ता है और कौन से स्टेज सबसे ज़्यादा नुकसान पहुंचाती है। कोई कई कीट ऐसे होते हैं जो एडल्ट अवस्था में नुकसान पहुंचाते हैं फसल को ज़्यादा, कई ऐसे होते हैं जिनके निम्फ ज़्यादा हानि पहुंचाते हैं, एडल्ट हो जाने के बाद वो सुसुप्तावस्था में चले जाते हैं। और जब हमें इनकी फूड हैबिट के बारे में पता होगा, इनके माउथ पार्ट्स के बारे में पता होगा कि इनके माउथ पार्ट कैसे हैं, बाइटिंग इन च्यूइंग टाइप है कि सकिंग टाइप है, किस टाइप के हैं। और इसमें जो एंटीना होते हैं, टाइप्स ऑफ एंटीनी, बहुत प्रकार के एंटीना होते हैं। मैं आपको entomology में आगे पूरे lecture कवर कराऊंगा। आज बस थोड़ा सा आपको ये थोड़ी सी थ्री डी वीडियो दिखा के मैं आपको थोड़ा सा बस डिस्क्रिप्शन देना चाहता हूँ। agriculture entomology इतना भी टफ नहीं है जितना आप लोग उसे समझते हैं, लेकिन कुछ चीज़ों का हवा बन जाता है। मान लीजिए ग्रास ऑफर है, उसकी हमें स्टडी करनी है, अब उसके बारे में बच्चा रटे जा रहा है, इसमें फलाने टाइप के माउथ पार्ट्स होते हैं, इसमें इस टाइप की एंटीनी होती है, ये सब रटने की बात नहीं है। एक बार आप फिगर देख लीजिए, आजकल तो थ्री डी डायग्राम आ गए हैं, आप देख लीजिए, एक बार में ही कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाता है। agriculture entomology जो टर्म है, इसका सिस्टम जो है पूरा टर्म में ही छपा हुआ है। agriculture मतलब agriculture मतलब आप जानते हैं कृषि विज्ञान। उसके बाद अगर बात करें, ये जो entomology है ना, ये ग्रीक वर्ड से, एक ग्रीक वर्ड से बना हुआ है। जो भी जितने भी प्रकार के टर्मिनोलॉजी है ना, वो कोई ग्रीक वर्ड, कोई लैटिन वर्ड से बने हुए होते हैं। तो ये जो है ग्रीक वर्ड से आया है, जिसमें देखिए एंटोमो का मतलब होता है, एंटोमो मतलब होता है इंसेक्ट, इंसेक्ट मतलब कट इनटू सेक्शंस, मतलब अपन जिस जो भी इंसेक्ट है अपन को उसका पूरा सेक्शन में देखना है, उसके बारे में पूरा डिटेल अध्ययन करना है कि भाई किस टाइप से क्या इंसेक्ट होता है, उसकी मॉर्फोलॉजी कैसी होती है, उसकी एनाटॉमी कैसी होती है, पूरा इसके बारे में उसकी बाह्य आकार की और उसकी आंतरिक आकार के बारे में जो है अध्ययन करना, मतलब कट इनटू सेक्शन। तो ये सब करने के लिए अपन को सेक्शंस में काटना पड़ेगा ना उसको, तब तो उसकी सेल्स वगैरह के बारे में स्टडी कर पाएंगे। तो इसका मतलब होता है cut into sections, entomo insect. और लॉगस मतलब होता है डिस्क्लोजर, मतलब इसके बारे में कंप्लीट चर्चा करना, कंप्लीट अध्ययन करना। तो entomology जो है वो ग्रीक वर्ड से मिलकर बना हुआ है। एंटोमो मतलब इंसेक्ट होता है, कट इनटू सेक्शंस, और लॉगस मतलब होता है डिस्क्लोजर, मतलब उसके बारे में टोटली स्टडी। तो देखिए बच्चों को क्या है, स्टार्टिंग पे बहुत दिक्कत होती है, जैसे ग्रास हॉपर के बारे में पढ़ना है, किसी भी प्रकार के, जैसे एटलस बीटल हो गया और बीटल हो गया, इनके बारे में अपन को पढ़ना है, तो बच्चा कहीं ना कहीं कंफ्यूज हो जाता है, क्योंकि उसको इतनी ज़्यादा नॉलेज नहीं होती। तो वो हर चीज़ों को रट्टा मारता है कि इसमें इतने पैर होते हैं, इसमें इस प्रकार की एंटीना पाई जाती है, माउथ पार्ट इस प्रकार के पाए जाते हैं। तो देखिए मैं आपको एक थोड़ा सा थ्री डी डायग्राम जैसा दिखाता हूँ, आपको ये गूगल पे मिल जाएगा। देखिए सबसे पहले आपको ऐसा करना है, ओपन करना है गूगल, और गूगल पे आपको लिखना है, यहाँ पे ग्रास हॉपर टाइप करना है। फिर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपको देखिए देखने को मिल जाएगा कि इसमें आपका आया हुआ है grasshopper view in three D. Three D करेंगे आप व्यू इन थ्री डी, तो देखिए आप थ्री डी में इसको ऊपर नीचे करके पूरा देख सकते हैं, जूम करके देख सकते हैं आप। तो ये देखिए आपको जो entomology का जो स्टडी होता है ना, इससे बहुत आसान हो जाता है। कहीं ना कहीं टेक्नोलॉजी और इंटरनेट भी इतना छा गया है कि देखिए एकदम कितना क्लियरली विजिबल है उसका हर एक पार्ट्स, हर एक सेगमेंट आप आसानी से देख सकते हैं। इसके बाद मैं आपको कुछ बीटल्स दिखाने वाला हूँ। उसमें देखिए जो बीटल हैं, ये कितने प्रकार के बीटल हैं आप देख सकते हैं, अलग अलग बीटल हो गए जो, और ये इंसेक्ट हो गया, आप देखते जाइए। इस प्रकार से क्या हम थ्री डी में देख सकते हैं किसी भी चीज़ का। और इस थ्री डी डायग्राम की वजह से जो है entomology थोड़ी सी ईजी हो जाती है, क्योंकि बच्चा रटने की बजाय अगर डायग्राम को देख के ही समझने की कोशिश करेगा। मान लीजिए हम ग्राफ ग्रास हॉपर के बारे में स्टडी कर रहे हैं, मान लीजिए हम किसी बीटल के बारे में स्टडी कर रहे हैं, तो उसमें अपन देखेंगे कि भाई इसमें इतने सेगमेंट होते हैं, तो हाँ भाई इसको जूम करके देख लिया, ये होते हैं, ऐसी आइज पाई जाती हैं, इस प्रकार के एंटीना पाए जाते हैं, जूम करके देख लिया, माउथ पार्ट्स इस प्रकार के पाए जाते हैं, तो उसको देख के ही समझ में आ जाएगा अपन को। तो कहीं ना कहीं जो है डायग्रामेटिक स्टडी करेंगे, थ्री डी डायग्राम जो दिख रहा है, तो इससे entomology ईजी हो जाता है। तो आप बने रहिएगा कंटिन्यू चैनल पे, और वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। आगे इसी प्रकार की एजुकेशनल वीडियो आपको देते रहूँगा। entomology जो है अपन बहुत डीप से पढ़ेंगे, उसके बाद agriculture सेक्टर से जुड़े हुए जितने भी सब्जेक्ट हैं मैं आपको पढ़ाने की पूरी कोशिश करूंगा, जैसे जेनेटिक्स प्लांट ब्रीडिंग हो गया, प्लांट फिजियोलॉजी हो गया, और आपका जितने भी प्रकार के टॉपिक हैं, एग्रोनॉमी हो गया, मैं धीरे धीरे करके कवर करूंगा। वीडियो अंत तक देखने के लिए आपका धन्यवाद। अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। Thank you.